What's up guys, welcome back to our channel and episode 3। अगर आप लोगों को episode 1, 2, 3 का नहीं पता तो मैं बता देता हूँ मैं किस लिए हूँ।
अच्छा।
तो हमने एक दो वीडियोस बनाए थे जिसका मैंने episode 1 और 2 नाम दिया था। वैसे काफ़ी क्रिंजी सा लगता है बट क्या करें, अब है तो बस देना पड़ेगा। तो हमने बनाए थे kuch rang pyar ke aise bhi पर एक दो वीडियोस जिसका मैंने नाम रखा है episode 1 and 2।
अच्छा।
उन दोनों वीडियोस का लिंक जो है वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आप लोगों ने वो वीडियोस नहीं देखे तो जाके ज़रूर देखना, काफ़ी मज़ा आएगा आप लोगों को।
ओके।
और आज हम देखने वाले हैं episode 3, यानी कि रिएक्शन episode 3 उसी सेम वीडियो का। तो I am really excited. और episode 3 बनाने में कुछ ज़्यादा ही टाइम लग गया। और वैसे मुझे पता है कि तुम लोग वेट कर रहे हो करण कुंद्रा के ब्लॉग का। काफ़ी लोग बोल रहे हैं कि उस पर रिएक्ट करो, बारिश आई है सॉन्ग पे तो नहीं लेकिन BTS पे रिएक्ट करो, उन्होंने व्लॉग बनाया है। मैं अभी उन्हीं के चैनल पे हूँ, वो व्लॉग जो है वो 10 मिनट का है, तो उस पर भी मैं रिएक्शन दे रहा हूँ। तो उसके लिए आप लोगों को बस सब्सक्राइब करना पड़ेगा। फिर तो सब्सक्राइब करो अगर आप लोग वो रिएक्शन भी मिस नहीं करना चाहते। एनीवे कंटिन्यू करते हैं episode 3, so let's check it out.
Erica ने एक ईज के साथ निभाया।
आप मुझे डिजर्व
वैसे आप लोगों को बता दूं कि पिछली बार हमने यहाँ तक देखा था, तो अब इससे आगे हम देखने वाले हैं। और मैं कोशिश करूँगा कि जो जो भी मुझे याद है, जो जो सीन्स मुझे याद है वो सारे मैं थोड़े बहुत बता दूँ, जिस तरह पिछले दो वीडियोस में बताया है।
नहीं करते। आप मेरा प्यार डिजर्व नहीं करते थे। Good bye mister Dixit.
कौन माँ अपने बच्चों की आंखों में आंसू देखना पसंद करती है?
कोई भी नहीं।
वो सीक्वेंस जहां हमारे लव बर्ड्स की माएँ उन्हें रीयूनाइट करती है, जहां ईश्वरी और आशा सोनाक्षी को एक कीमती नसीहत देते हैं।
जीवन बड़ा लंबा है और सही जीवन साथी हो तो ये लंबा और कठिन सफर आसान हो सकता है।
तू कहीं भी जाएगी वहां पे जरूरी है सब कुछ अच्छा ही हो। अच्छा तो बनाना पड़ता है ना बेटा। तेरे पास तेरे प्यार को पाने का एक और मौका है।
एंड फाइनली ये ट्रैक कंक्लूड होता है वहां जहां मिस्टर देव दीक्षित सोनाक्षी के सामने अपना official Proposal रखते हैं।
Flying hugs. Okay, so flying hugs के बारे में मैंने एक वीडियो में बताया था, मुझे याद आया, I think VM था। मैंने बोला था कि यार इनका एक दो VMs मैंने VM पर जो है वो मैंने रिएक्ट किया था, और मैंने उसमें दोनों VMs में जो है वो मैंने फ्लाइंग हग देखा था, जो अभी ये वाला है। तो आप लोगों में से काफ़ी लोगों ने फिर मुझे बताया था कि ये इनका बस एक सिग्नेचर ही समझ लूँ, क्योंकि काफ़ी मरतबा इनका ये हुआ है फ्लाइंग हग।
तो जब मैं मतलब ड्रामा देख रहा था तो उसमें जब ये सीन्स आए ना तो बड़ा अच्छा लगा मुझे, बड़ी खुशी हुई <laughs> मुझे देख के कि कितना प्यारा लगता है ये वाला सीन। और बाकी मैं ये बता दूं कि जो माएँ हैं ना, इनको जो मिलाने की पूरी प्लानिंग करती है, मुझे लगा कि ईश्वरी जी जो है वो पूरी की पूरी चेंज हो गई है, वो अब सोनाक्षी को जो है वो एक्सेप्ट कर लेगी। बट ऐसा नहीं होता, शादी के बाद भी बहुत सारे प्रॉब्लम्स आते हैं उन दोनों के बीच में, जो कि अगर आगे सीन आए तो फिर मैं बताऊंगा कि क्या क्या।
Thank you for coming back into my life. क्या तुम अपनी पूरी जिंदगी मेरे साथ बिताने के लिए तैयार हो?
बाय the way, जो बैकग्राउंड म्यूज़िक है ना, शुरुआत में मतलब कुछ 10 से 15 एपिसोड्स तक आप लोगों को शायद बैकग्राउंड म्यूज़िक पसंद ना आए, बट आफ्टर that बहुत पसंद आने वाले हैं। सच बताऊं तो अभी मैंने थोड़ा बहुत सुना, जो ऐसा वाला बहुत प्यारा लगता है यार, खूबसूरत बैकग्राउंड म्यूज़िक बहुत प्यारा है।
यस।
भगवान तुम दोनों की जोड़ी हमेशा बनाए रखे।
और आखिर में देवाक्षी की लव स्टोरी अपनी ग्रैंड वेडिंग सेरेमनी तक पहुंची, जहां बेमतलब की डांस सीक्वेंसेस के बजाय एक जेन्युइन अंदाज में मिक्स्ड इमोशंस पेश किए गए।
एग्जैक्टली।
यहाँ नए रिश्तों के बनने की खुशी भी झलकी और ऐसे मौकों पे होने वाली मुश्किलें भी झलकी।
और बाय the way ये बंगाली टाइप वाली शादी थी, तो पूरा मतलब मैंने कभी देखी नहीं ज़िंदगी में, ना ही फिल्मों में कभी देखी है। I think हाँ फिल्मों में भी नहीं देखी, बट इतना ज़रूर पता था कि वो लोग मतलब ऐसे एक मतलब ख़ास किस्म की आवाज़ है वो ऊ ऐसे करके वो निकालते हैं, वो भी इस ड्रामे में हुआ मतलब इस शादी में। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा ये पूरा शादी का जो भी था, पूरे मतलब रीति रिवाज वो देखने में काफ़ी अच्छा लगा मुझे।
ईश्वरी जी, हमने यही सोच के सोना को तैयार किया था, इससे ज़्यादा हम अफोर्ड भी नहीं कर सकते।
जब दिल के रिश्ते टूटते हैं तो दिल भी टूट जाता है।
एक बार फिर हमारे किरदारे यहाँ एक दूसरे पे भरोसे की कमी पेश करते पाए गए, जहाँ ढेरों मिसकम्युनिकेशंस, मिसअंडरस्टैंडिंग्स उनके बीच पलती हैं।
मैं
मैं तुम पर जान छिड़कती थी सोनाक्षी, तुमने सिर्फ फायदा उठाया मेरा।
मैं आपसे कुछ नहीं छुपाना चाहती थी।
कहानी के इस हिस्से का लेखन Mahesh Pandey और Vikrama Khurana
ये कौन सा क्या हुआ था? वो अच्छा याद आया, ये जो क्या कहते हैं प्रेगनेंसी वाला जो भी सीन था ये वो है। हाँ
ने की है, जिन्होंने हमारे फिक्शनल किरदारों के ह्यूमन साइड को बड़ी ही खूबसूरती और सादगी के साथ पेश किया,
सब लोग मेरी बेटी को दोष दे रहे हैं। तुम जानते हो कि गलती उसकी बिल्कुल भी नहीं है। जितनी चिंता तुम्हें अपनी माँ की है उतनी मुझे अपनी बेटी की भी है।
आपकी बेटी मेरी बीवी भी है।
थोड़े ड्रामों के ढंग में और ढेरों वास्तविकताओं के रंग में।
तुमने देखा ना, इस घर में झगड़े हो रहे हैं, बात बात पर झूठ बोला जा रहा है। मैं चाहती हूँ कि ये मुश्किलें हमेशा के लिए मिट जाए, तुम दोनों अलग हो जाओ।
आप हमारे लाइफ की डिसीजन नहीं ले सकते।
सोनाक्षी, तुम माँ से ऐसे बात नहीं कर सकती।
जहाँ हम तीनों अब खड़े हैं ना, उसकी जिम्मेदार सिर्फ आप।
मुझे तुमसे प्यार करना ही नहीं चाहिए था, मुझे तुमसे शादी करनी ही नहीं चाहिए थी।
वैसे इस ब्रेकअप के पीछे, इस <clears throat> कहानी के एंड होने <laughs> के पीछे जो है ये वाला सीन है, उसमें विकी का भी बहुत बड़ा हाथ था, जो कि वो मतलब शुरुआत में मुझे अच्छा लगा, मतलब फ़नी, थोड़ा बहुत फ़नी था और वैसे गैर ज़िम्मेदार, बट जब इस घर में जो है मामी जी आती है और फिर वो सारा खेल कूद जो भी होता है ना, फिर वो थोड़ा सा इरिटेशन होने लगती है। बट हाँ, उसने काफ़ी अच्छा खेल खेला इन दोनों को अलग करने के लिए। और इसके बाद मतलब एक सीन आता है जहाँ पे पेपर वाला कुछ वर्क होता है, इनको घर से निकाल देते हैं, वो सब विकी ने प्लान किया होता है। अच्छा था वो, बड़ा पसंद आया मुझे।
वो कहते हैं ना कि अपने दिल का दर्द किसी से नहीं कहते, क्योंकि सबके पास मरहम नहीं होता, पर नमक हर घर में होता है।
हम अपने बच्चों से कितना प्यार करते हैं ना।
कहानी अब 7 साल आगे बढ़ चुकी है, जहां देव और सोनाक्षी अलग है और एक दूसरे के प्रति नफरत पाले हुए हैं। मगर जल्द ही देव अपने और सोनाक्षी के नए रिश्ते को पाता है अपनी बेटी के रूप में, जहां देव सुहाना से मुलाकात कर उसे अपने बारे में बताता है।
सुहाना,
मैं आपका पापा हूँ बेटा।
ये सीक्वेंस
ओके, सो ये इस सीन के बारे में मैं ज़रूर बताना चाहूँगा। मुझे लगा बाकी ड्रामास की तरह ना, जब आपको मतलब ऐसे कोई सीन है, अब मैं देख रहा हूँ बड़े अच्छे लगते हैं तो उसमें इतना ड्रामा है ना कि मतलब बस ये भी देख रहा हूँ मैं, पता नहीं क्यों, बस नकुल मेहता के लिए देख रहा हूँ to be very honest. But उस ड्रामे में ना इतना ड्रामा है <laughs> कि मतलब गेम्स पे गेम्स, प्लेन्स पे प्लेन्स, गेम्स पे गेम्स, कुछ भी हो रहा है उस ड्रामे में, सच बता रहा हूँ। और जिस तरह मतलब राम को चाहिए कि वो पीहू के बारे में जाने कि वो उसकी बेटी है, इस ड्रामे में बिल्कुल <clears throat> मतलब उस ड्रामे में जो है ना काफ़ी कन्फ्यूजन में, इस ड्रामे में ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। ये सिंपल सा आता है, देव और सुहाना को बता देता है कि बेटा मैं आपका पापा हूँ, बस सीन ख़त्म। इंतहाई सिंपल, इंतहाई खूबसूरत। और बच्ची का रिएक्शन भी ऑब्वियस, मतलब वो शौक हो जाती है, उसको नाम पता होता है कि देव नाम है, लेकिन यह नहीं पता होता कि यही है, तो ये बता देता है बहुत ही सिंपल तरीके से, ना कोई ड्रामा ना कोई धूम तना ना वगैरह, बहुत ही सिंपल था, खूबसूरत। मुझे बड़ा पसंद आया ये वाला सीन। और जब मैंने देखा, मतलब फर्स्ट टाइम देखा ये वाला सीन, मुझे मतलब जब ये ऐसे कोई सीन आने वाले थे कि सुहाना का सच जो है ये जानेगा देव, तो मुझे लगा कि ऐसे मतलब ड्रामे वगैरह होंगे, मिस मतलब क्या कहते हैं, मिसअंडरस्टैंडिंग होंगे, बहुत सारी चीज़ें होंगे, बट ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। सीधा उसने आके सिंपली बोल दिया। बहुत खूबसूरत था, बहुत पसंद आया मुझे ये वाला सीन।
एक सादगी के साथ एक पिता की बेबसी को पेश करता है, जहां उसके ढेरों एहसासों को हम महसूस करते हैं।
आपको मुझसे बात नहीं करनी है तो मैं आपको फोर्स नहीं करूंगा। काश आप पहले से मेरे साथ होते। अब आपको छोड़ के कहीं नहीं जाऊंगा, हमेशा आपके पास रहूंगा।
ओके सो मतलब इसके बाद ये पापा भी नहीं बुलाती, मिस्टर देव दीक्षित बुलाती है, मिस्टर देव बुलाती है। तो ये जो है सुहाना को बोलते हैं कि मैं आपको फोर्स नहीं करूँगा, जब आपका दिल करे मुझे पापा बुला देना। और इसके बाद मतलब काफ़ी कुछ होने वाला होता है इसके बाद, तो वो हम देखेंगे अगले एपिसोड में। और इसमें I know कि मैंने बहुत ही कम सीन्स देखे और बहुत ही कम एक्सप्लेन किया, बट क्या करें, अगले एपिसोड के लिए भी कुछ बचा के रखना है।
अच्छा।
भाई I hope कि आप लोगों को ये वाला एपिसोड भी पसंद आया। अगर पसंद आया हो तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो, नए हो तो सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन भी दबाओ। So see you in next video.